नमस्कार जैजी ने इंद्र में चाननी सरावगे आप सभी का वहाँ जिंदगी के इस एपिसोड में स्वागत करती हूँ हर मोड़ पे है चुनाती फिर भी अब बेमिसाल जिंदगी वा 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 सिंदगी कभी थे धूप जिंदगी कभी है चाँ जीते हैं जिंदगी के हर एक दाँ जाने जमान ये जाने अलम चलते हैं सात्रियों खुशी और वं खुशी और वं वा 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 जिंदगी ये इस जिंदगी हर मोड पे हैं चुनाती फिर भी अब बेमिसाल जिंदगी वा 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 सिंदगी जैन धन्म के 24 वित्र थंकर भगवान महावीर स्वामी का 2622 वा जनम कल्यान दिवस सारे विश्व में काफी हर्ष्टों लास के साथ मनाया गया कोलकता महानगर में भी दिनांग 3 अप्रेल को भगवान के जनम कल्यानक दिवस पर अनेक कारिक्रम हुए जगा जगा प्रभात फेरिया निकाली गई और कई सांस्कृतिक कारिक्रम भी संपन हुए प्रते एक साल की तरह इस साल भी एक विशाल शोभायात्रा निकाली गई ये शोभायात्रा बड़ा बजार चितपुर स्थित नया जैन मंदिर से निकली और विभिनमार्गों से होते हुए वापस नया मंदिर जी पहुची त्याग ना करें वो पीर नहीं होता बर्सों का तपस्ते का फल है बरना ऐसे कोई महावीर नहीं होता आओ हम सम मिलके करें महावीर शौमी का नमन जैजी ने में सभीता जैन बहाँ जिंदगी के और से आप सबको महावीर जैनती की शुब कामना है आज महाबीर भगबान का जन्म कल्यानक है और ये जन्म कल्यानक कोलकाता में ही नहीं पूरे देश में जैन समाज के द्वारा बड़ा ही उत्सहा के साथ मनाया जा रहा है और इस समय में हूँ महाबीर नगर में जहां बहुती भब्बे रूफ से कारीक्रम का आयोजन किया गया है ये महाबीर नगर का निर्मान कोलकाता के प्रसीद संस्था पुस्पांजली के द्वारा किया गया है तो चलिए मेरे साथ हम सब देखते हैं यहां के कुछ जलकिया इस शोभायात्रा में कोलकता हावडा की कई धार्मिक सामाजिक संस्थाओं के द्वारा अनेक जाकिया निकाली जाती हैं। इन जाकियों में संस्थाओं की सदस्य और सदस्याएं काफी उसाह के साथ भाग लेते हैं। इस शोभायात्रा में काफी बड़ी संख्या में महिला पुरुष के साथ बच्चे भी भाग लेते दिखे इस शोभायात्रा में स्कूल बच्चों के द्वारा सू मधूर बैंड भी प्रस्तुत किया गया जिसमें काफी बड़ी संख्या में विभिन स्कूलों के बच्चे मौजूद थे शोभयात्रा में विविने संस्थाओ द्वारा अध्वुत तरीके से जाकिया निकाली गई प्रतेक जाकी कोई न कोई संदेश दे रही थी जिसका प्रभाव लोगों के मन और मस्तिश को पर पढ़ रहा था ऐसा दिर्श्य साल में एक बार यानी महावीर जैन्ती के दिन ही देखने को मिलता है जहां एक तरफ महिलाई के सरिया वस्त्रों में थी वही पुरुश्वर्ग सफेद कुर्टे पैजामा में थे वे अपने उस सहा को जगा जगा नरत्य कर उजागर कर रहे थे जो जो लोग रैली में शामिल हुए थे उन्होंने अपने उस सहा और अपने वक्तव्य वहाद सिंदेगी की कैमरे में साजा किये आज महावीर जैन्म कल्लानक है इसके बारे में कुछ बताईए बरसों से ये महावीर जैन्ती का जुलूस निकल रहा है और दिन परते दिन एबरी येर इसमें कुछ नया दिया जाता है और बहुत सुन्दर जुलूस ये निकलता है और लोग इसको बहुत ही भाव के साथ और इंट्रेस्ट के साथ देखते है और जुलूस का आनंद लेते हैं और भगवान की जैजैकार करते हैं मैं वाजिन्दकी की पूरी टीम भाई लली जी, सविता जी और पूरी टीम को बहुत बहुत बजाई दूँगा धन्यवाद दूँगा जो हर समय पूरे इन सब चीजों में भाग लेकर और जैन धर्म का पूरा प्रसार करती है मैं उनसे जानना चाहूंगी उनको पहली बार कोलकाता का महावीर जैनती का जुलूस देखने का मौका मिला उनको कैसा लग रहा है मैं अपने आप में गर्व कर रहा था कि जैपूर का मुकाबला कहीं नहीं है लेकिन आज जब जुलूस जो उत्सा यहां के लोगों मैं देख रहा हूं मैं बहुत-बहुत यहां के समाज को और कारे करता हों को बहुत-बहुत बदाई देता हूं और विशेश रूप से वाज जिंदगी जो समाज हितके लिए समाज के कारियों में हमेशा सक्रिय रही हर जगे मैंने कई दफ़े देखा है शिखर जी में भी और जगे भी इनका हमेशा यह जो समाज के प्रतिय अपना दाईतु निबा रहा है मैं इनको बहुत बहुत बदाई देता हूं और आशा करता हूं कि इसी तरह से बाई लली जी इसी तरह से चुड़े रहे हैं और आपका भी जो योगदान इसके अंदर है वो भी बहुत सरानी है है आज का जो दिन है अहिंसा प्रवोत्रम की जैके साथ एकांत बाद और अनेकांत बाद के बीच में बहुत बड़ा ही जो एक दूर भाव है उसको खतम करके अनेकांत बाद की ओर बढ़ता जा रहा है और आज के समय में इस अनेकांत बाद की जो महिमा है वो वर्नन नहीं की दा सकती और आज सब हम वाजिन्दगी को बहुत बहुत साधुवाद देते हैं और वो इस कारेक्रम को कूप तेटी से आगे बढ़ा है मावीर जयनती हर साल हमारे यहां मावीर भगवान के जनम कल्यानक में हम यह जुलूस निकालते हैं यह अतियासिक जुलूस है कहीं भी ऐसा जुलूस है सारे जगह के जैनी एक जगही कटा होकर एक ही जुलूस में भाग लेते हैं ऐसे मावीर भगवान जो हमारे आज सासन नायक है उनकी जैनती पर हम पूरे कलकत्ता समाज की तरफ से सबको बहुत बहुत बढ़ाई देते हैं आपके द्वारा हर साल स्टॉल लगाया जाता है और उस चीज का लगाया जाता है जिसको हम लोग बोलते जल ही जीवन यह आप में भावना कैसे आई कि जुलूस में आने वाले या कोई भी आते उनको आप जल पिलाए यह क्या है कई प्राचीन वर्सों से हमारा मावीर जैनती का जुलूस चला आ रहा है करीबन 20-22 साल पहले मेरे मन में ध्यान आया है कि इतने बड़े जुलूस में हम लोग की जो प्यासियों हो जाते लोग और इतनी गर्मी के मद्य में निकलता है तो हम लोगे भावना प्रगट हुई कि किसी भी तरह से यहाँ पर ठंडा पानी वगरा पिना के लोगों को कृतार्त किया जाए इससे क्या कि और एनरजी बढ़ती है और लोगों की भावना भी बढ़ती है महावीर जन्मक कल्यानक इसके बारे में आप कुछ बताए 2622 वर्स पहले बगवान महावीर का जन्म इस भारत देश की वैसाले के कुंड ग्राम में हुआ था और आज पूरे भारत में नहीं बलके पूरे विस्व में इस अहिंसा के प्रभावक प्रचारक उपासक भगवान महावीर की जैन्ती मिनाई जाती है हम उनके अन्याई हैं और उन्होंने ऐसे धर्म का प्रतिपादन किया जिसको पूरा विस्व मान सकता है क्योंकि अहिंसा से ही सांती संभव है इसलिए हम उनके अन्याई उनके उपदेश जीयों और जीनेदों को चारो तरफ फैलाते हैं वाज जिन्नकी को भी बहुत धन्यवाद है पूरा शहर मानों महावीर स्वामी के रंग में रंगा हुआ था हर तरफ जैन धर्म की पता का लहरा रही थी हर साल की थरह इस साल भी कोलकता की प्रतिस्ठित परोपकारी संस्था पुष्पांजली द्वारा शोभायात्रा में शामिल लोगों का स्वागत किया गया कुष्पांजली संस्था द्वारा निर्मित परिसर के सामने एक विशाल स्टेज बनाया गया और साथ ही बगल में शिखर जी की कृत्रिम रशना की गई और इस स्थान का नाम रखा गया महावीर नगर आप सबका मकसद क्या है और कितने सालों से यह आयोजन होता है मावीर नगर हम लूग विघथ करीब करीब 20 सालों से निर्मित कर रहे है और इसका मकसद यह है कि जेनों के खिलावा जेनों में भी यह पता चले कि मावीर बगवान का उद्देश क्या है उनका जी और जीने दो सभी के लिए हो हमें महावी जन्ती में ये सब करके खुशी होती है और जेन धरम का एक प्रचार होता है जन जन इस जुलूस में आप सब महिलाओं का क्या योगदान है फुस्पांजली संसा हम महिलाओं को बहुत ही हर कार्य में आगे रखे हैं और यहाँ पर इतना सुन्दर समेश सिखर जी की 24 टोकों की सजावट हुई है महावीर भगवान की सोबा यात्र कुछ ही देर में यहाँ पहुँचने वाली है और हम सब महिलाओं और सब पुरुस वर्ग सदस्य के द्वारा आरती का आयोजन होगा और भव्वे रूप से भगवान महावीर की जुलू स्यात्रा का हम लोग स्वागत करेंगे आज बहुत ही हर्स का विशय है यहां सब बहने मिलकर उस पांजिली संस्ता द्वारा उस पांजिली के सामने हमने महावीर चैन्ती बनाने का एक प्रोग्राम बनाया है बव्वे रूप से निर्मित महावीर नगर का निर्मान शिरी निर्मल जी, पुश्पा जी और जैसिका जी बिंदायका के सौजन्ने से हुआ इसका उधगाटन भी इनी के हातों हुआ पिछले कई सालों से आप इस आयोजन में मुख्य भूमी का निभाड़ी है, आपको कैसा लग रहा है आज हमारे बगवान अद वर्तमान के शाशन नायक महावीर जेन, महावीर बगवान का जरम दिन है तो हम इसे बहुत हसूर लास से मनाते हैं, ये सारे विश्व में मनाया जाता है हमारे बगवान हमें अहिंसा परमो धरम का पाट पड़ाते हैं, जिससे ये एकता के सूतर में बानता है और पूरा विश्व एक हो जाता है इसे हमें इंसा, चोरी, जूट, इर्शा ये सब भाव को खतम करने की एक सूचना मिलती है इसलिए हमारे महावीर भगवान का जरम हम बड़े दूमदाओं से मनाये जाता है आप इतने छोटे उमर में आपको ये मौका मिला धरम में आने का महावीर भगवान के इस मौके में आयोजन करने का आपको कैसा लगा है मुझे बहुत ही भाग्यशाली फील होता है कि मेरे मम्मी पापा और सब हम लोग सब धरम में बहुत कॉंट्रिब्यूट करते हैं तो हापी महावीर जैन्ती और आहिंसा परमो धरम जैसे ही जाक्या महावीर नगर आती पुषपांजली के सदस्य द्वारा उनका स्वागत सम्मान किया जाता पुश्पांजली के द्वारा भी एक विशेल जाकी निकाली गई जिसके सौजिन निकरता शिरी दिलिब जी, श्रीमती ववीता जी कौशिक गंगवाल थे जिनका भी स्वागत किया गया शोभायात्रा में शामिल लोगों के लिए पुश्पांजली परिवार की ओर से शीतल शिकनजी की भी विवस्था की गई थी कारिक्रम के दोरान बीच बीच में समाज की गड़मान ने लोगों का सम्मान भी किया जाता प्रते एक साल गरीब और आसहाय लोगों को भोजन और वस्थर भी वित्र किया जाता है जिस पुन्य कारे है तो शिरी बाबुलाल जी, शिरी अशोग जी, शिरी मनोजी सराओगी पाटनी केपी ने वस्थर वित्रन कारे में अपनी महत्वपून योगदान दिया वहीं भोजन वित्रन के पुनितकारे में शिरी नेमी चंद जी, शिरी सुनिल जी पाड़िया ने अपना महत्वपून योगदान दिया साथी साथ समाज के अन्रशेश्टी गणों का मंच पर स्वागत और सम्मान भी किया गया कारिक्रम में भजनों की गूंज लगातार बजती रही मंच संचालन प्रख्यात भजन गायक श्री दिनेश दगडा ने किया उनके और उनके सुपोत्र हेमन डगरा की गाय हुए भजनों पर लोग जूंते गाते नजर आए साथ ही साथ प्रभास सेची ने अपने भजनों से ऐसा सवा बांधा की लोग ठिरकने पर मजबूर हो गए शर्म में तेरे आए चुटाई हो जाती जबरी में तो की विदाई हो जाती इसके तेरे मेरा या ना रहता हो जबरी मेरी विदाई हो जाती अब वक्त हो चला है लेने का एक छोटा सब्रेक कहीं जाईए गवार हमारे देश भारत के विकास में जैन समाज का बहुत बड़ा योगदान रहा है जहाद दूसरे समाज को इसकी जानकारी नहीं है वहीं हमारा जैन समाज भी पूरी तरह इस बास से परिचित नहीं है पिछले दो साल से वहाँ जिन्दगी जैन रतन के नाम से एक टीवी शो प्रसारित कर रहा है जिसके सीजन एक, दो और तीन के द्वारा अभी तक जैन समाज की एक सोपचास प्रतिभाव को दुनिया के सामने लाने का प्रयास किया गया है इसके लिए हमारी आठ सदस्य टीम ने हवाई मार्ग, रेल मार्ग और सडक मार्ग के द्वारा करी चाल लाख किलोमीटर का सफरते किया मकसद केवल एक ही है जैन समाज के द्वारा देश को दिये गए महत्पपूर योगदान से दुनिया को परिजय कराना देश के विकास में जैन समाज के वेक्तियों ने हर छेत्र में अपना महत्पपूर योगदान दिया है जहां न्याय के छेत्रों में हम उच्छ स्थर पर पहुँचे हैं वहीं राजनेतिक छेत्रों में भी हमारे समाज ने उच्छ स्थान प्राप्त किया है भारी संख्या में विदेश सेवा के साथ ही साथ भारतिय प्रशास्निक सेवा यानि IAS बन कर हमारे समाज की वेक्ति देश को अपनी सेवा दे रहे हैं भारतिय पुलिस में भी जयन समाज के अनेक वेक्ति हैं जो देश की सुरक्षा में लगे हैं साथ ही IRS और अन्य उच्च पदों पर रहकर देश के राजस्व को बढ़ा रहे हैं उद्योग और वेफसाय में तो हर छेत्रों में हमारे समाज का बहुत बड़ा योगदान है हर देश के विकास में इस छेत्र का महत्पूनिस्थान होता है और हमारा जैन समाज उद्योग और वेफसाय में अव्वल है यहां तक की इस छेत्र में हमारे समाज के लोग विदेशों में भी काफी बड़ा कारे कर रहे हैं निर्मान और रियल स्टेट के छेत्र में भी अनेक ऐसे कारे किये गए हैं जो अंतर राश्ट्री अस्तर पर काफी प्रसिद्ध है Infrastructure, Power, Gas, Import-Export के साथ ही साथ कई ऐसे छेत्र होते हैं जो हर देश के विकास में महत्वपून होते हैं और जैन समाज ने भारत के विकास में इन छेत्रों में भी काफी बड़ा योगदान दिया है Corporate छेत्र में भी हम अग्रेणी हैं हर देश की आर्थिक स्थिति का अंदाजा शेर मार्केट से लगता है जिसमें भी जैन समाज के दिगजवेक्ती हैं स्वास्त के छेत्र में भी हमारे समाज का काफी बड़ा योगदान है जो लोगों को नव जीवन दे रहा है सिक्षा के छेत्र में भी हमारे समाज अवल है धार्मीक और समाजिक छेत्रों में तो जैन समाज ने जो कारिक किया है वो अतुलनिया है इनके द्वारा अनेक परुपकारी कारिक किये जा रहे हैं हमारे जैन समाज के लोग आज फिल्म, टीवी जगत, मीडिया, कला आदी छेत्रों में तो च्छाई हुए हैं जीय और जीन दोके सिधान्त पर अमल करते हुए अनेक कारिक किये गए हैं हमारे जैन समाज की महिलाए भी किसी से बीच नहीं है जहां वे उच्छ सिक्षित हैं वही उन्होंने कई छेत्रों में उल्लेखनिय सफलता हासिल की है यहां तक की हमारे समाज की बच्चियों ने विश्व के मान्चुत्र पर अपना इस्थान बनाया है अनेक ऐसे बच्चे हैं जो शारिर्ग रूप से अक्षम होने के बावजूद भी अद्बुत कारे कर रही हैं यानि की हर छेत्र में जैन समाज महत्व पून कारे कर रहा है यहां तक की कई अन्य धर्मा लंबियों की जैन धर्म के सिधान्तों में गहरी आस्था है अभी तक जैन समाज के सीजन एक, दो और तीन के द्वारा एक सो पचास जैन प्रतिभाव से देश और दुनिया को परिचा कराने का प्रयास किया गया है तुर भग्यवश हमारे जैन समाज को वो सम्मान नहीं मिला जिसके वो हगदान है हमारा मकसद है कि देश में चल रहे नारे हिंदू-मुस्लिम सिक इसाई में बदलाव कर अब इसे हिंदू-मुस्लिम जैन सिक इसाई किया जाए ये तभी संभव होगा जब हम सब अपने नाम के आगे जैन लिखेंगे दुनिया में जैन प्रतिभावों की कमी नहीं है इसलिए अभी इसके कई सीजन और आने बाकी है जैनरतन सीजन एक, सीजन दो, सीजन तीन के प्रसारित होने के बाद अब इसके सीजन चार की शूटिंग काफी जोर शोर से पूरे देश में शुरू हो चुकी है जिसका प्रसारण आदिनाथ टीवी पर प्रतेक शुक्रवार रातरी नौबच के 25 मिनट पर प्रसारित होता है जिसका पर रातरी प्रसारित होता है अभी तक प्रसारित हो चुके जैन रत्न सीरीज को आप सभी यूट्यूब पर देख सकते हैं हमारे सभी एपिसोड यूट्यूब पर उपलब्द हैं यूट्यूब पर आप सर्च करें बहाजिंदगी जैन रत्न साथ ही साथ आप हमारे वहाज जिन्दगी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें जिससे आने वाले सभी एपिसोड का नूटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके अगर आप भी किसी जैन रत्न को जानते हैं तो हमें सूचित करें हमारी आठ सदस्य टीम उनके पास जाकर उन पर फिल्म बनाएगी उन्हें हम जैन रत्न सीरीज में शामिल करेंगी हम से संपर्क करें ललिट सराओगी जैन कोलकाता 9331722031 सभीता जैन कोलकाता 9038348983 चांदनी सराओगी जैन मुंबई 9073657827 प्रेक के बाद मैं चांदनी सराओगी एक बार फिर से आप सभी काज के इस एपिसोड में स्वागत करती हूँ ये शोभायात्रा विभिन नमार्गों से होते हुई चित्पुरिस्थित नया मंदिर पहुचकर समाप्थ हो गई जहां श्री जी को वापस विराजमान किया गया और जिसका सफल परिणाम प्रतेक वर्ष के भारती इस साल भी देखने को मिला वाकेई पुष्ट पांजली संस्था कोलकता ही नहीं बलकि पश्चि मंगाल की एक ऐसी संस्था है जो पिछले 35 सालों से नीश्वार्त भाव से परोकारी कारे में लगी है ये संस्था भगवान महावीर के संदेश जीये और जीनो दो पर काम करती है पुष्पांजली कोलकता के रिदेश धल कहे जाने वाले बड़ा बजार में महिश्वरी दिवेंदर रोट परिस्थित है जिस कारण लोगों का आना जाना सुगमता पूर्वक होता है इस संस्था के द्वारा परोपकारी कारे के नित नए आयाम लिखे जा रहे है प्रतेक रोगियों का इलाज एक वाजिब दाम में किया जाता है यहाँ पर इलाज के लिए हर तरह की सुविधा है यहाँ पर आकर ऐसा लगता है कि हर व्यक्ति कम लागत में अच्छा से अच्छा इलाज करा सकता है यहाँ पर एक्सरे, सिटी स्कैन, पॉली क्लिनिक, ECG, डेंटल, आई टेस्टिंग, ब्लड कलेक्शन जैसे जाज के लिए अलग-अलग कमरे बनाए गए है इस थनस्था के द्वारा इसके अलावा भी अन्यतरह के इलाजों की यहाँ पर व्यवस्था है यहाँ पर आक्सिजन और 2400 घंटे एंबुलेंस की भी सेवा मौजूद है यही वज़े है कि सिर्फ बड़ा बजार ही नहीं बलकि आसपास के लोग भी पुष्पांजली का लाब उठा रहे हैं पुष्पांजली के सभी सदस्य उन सभी दान दाताओं का दिल से अभार प्रकड करते हैं जिनके सहयोग से पुष्पांजली जरूरत बंदों की सेवा कर रहा है पुष्पांजली को मैजिकल एक्सिलेंस के अवार्ड से नवाजा गया है जिससे प्राप्त करने के लिए पूरी टीम दिल्ली गई थी इसके साथ ही पुष्पांजली को कोलकता के कला मंदिर में राम सरत को ठारी सेवा संगद्वारा बेस्ट सेवा भावी संस्थाय वाट से भी नवाजा गया पुष्पांजली में प्रती दिन करीब 400-500 लोग इलाज के लिए आते हैं और ये आकड़ा दिन प्रती दिन बढ़ता ही जा रहा है इसके साथ ही उम्र दराज लोगों के लिए भी लिफ्ट की सुविधा की जा रही है चलिए जानते हैं इस संस्था के बारे में कुछ बात ही कौकाता के प्रसीद संस्था पुष्पांजली यह पुष्पांजली क्या-क्या सिवाय देती है पुष्पांजली के अनेक डिपार्टमें में है जैसे X-ray, CT scan, poly clinic जिसमें सारे specialist doctor जो है वो आप आईए, 50 रुपया का token कट आईए और जो भी specialist doctor है उनकी सिवा प्राक करिए अपना USG है, sonography है, ENT है, अपनी एक medical soap है, इसके अलावा oxygen department है ambulance है, जो 24 hour free चलती है, इसके अलावा surgical weight, water weight, wheelchair, अनेक जो भी patient को दरकार होती है वो आईए और अपना sleep कट आईए और ले जाईए, ये bad weight के कोई भी charge हम लोग नहीं रखते हैं अब अभी हम लोग हाल में door to door blood collection शिवा प्रारम करने जा रहे हैं जिसके अंतर पूरे कलकत्ते के अंदर कोई भी अगर चाहे तो एक दिन पहले अपनी booking कर ले, उनके घर में जाके वो blood ले आएंगे उस blood की report जो blood testing report है, वो जो mobile number और register करवाएंगे, उनके mobile में साम को automatic उनके link के द्वारा उनकी report चली जाएगी ताकि उनको पुस्पानली में आके report लेनी ना पड़े अभी हम लोग ने हाल में 6 महीने पहले हम लोग नई CT scan machine लगाई है, जो 32 slice की है, जिसका single आदमी ने विनिजी जांजरी ने ये donation दिया था, सिर्फ 600 रुपय में normal CT scan बेन करते हैं, कंट्रास होने पे उसका 1100 से 1200 रुपय लगता है इस संस्था से रोजना कितना पेसेंट लाब ले रहे हैं? कितने सालों से ये संस्था चला रहे हैं? भविश्व में ये संस्था कई परियोजना के लिए प्रयासरत है, जिससे अधिक से अधिक लोगों को इसका लाव मिल सके भविश्व में क्या-क्या योजना आए हैं? पर चेल को साथ दिन, दस दिन, बारादिन निज़ार करना पड़ता है, तो उसके लिए लिए हम लोग ने एक और सोनोग्राभी मसीन लेने की सोची है, जिसको जल से जल लोग इंस्टॉल करेंगे, और जो पैसे इन दस दिन, बारादिन में हैं, उनको हम लोग रेगुच करतेंगे ठाकि यो जल्दी से जल्दी सेवा ले सके हैं उसके लएवा हम लोग की और भी जनाई जैसे आई के अंतर का हम लोग आई यह टेस्टिंग मा फैको सिस्टम से सोच रहे करेंगे उसके अलावा भी और güजनाई पे विचार चल रहा है जिसको अम लोग आ Trad vay बढ़ा संपूर्ण पुश्पांजली यूनिट उच्चतम तक्नीकी सुविधाव से योगत है जाज के लिए अलग-अलग कमरे बनाए गए हैं यही पर पुश्पांजली की जनरिक मेडिकल शॉप भी है जिससे रोगी अपनी दवाएं खरीद सकते हैं पुश्पांजली मेडिसीन में जो भी है पुश्पांजली का भी होता है जिस संस्था से जुड़े सभी सदस्या बढ़ चड़ कर संस्था से जुड़े कारियों में हिस्सा लेते हैं पुश्पांजली के कारे करताओं के साथ इसाथ पुश्पांजली में कारेरत संपूर्ण टीम नीस्वार्त भाव से अपनी सेवा दे रही है पुश्पांजली में करीब 40-50 डॉक्टर्स का यूनिट है जो लोगों को सेवाए दे रहे हैं पुश्पांजली मानो सेवा के कारे में लगी है और इस संस्था के द्वारा स्वास्त और शिकिस्या के छेत्र में अतुल निया और एतिहा से कारे किया जा रहा है और शायद यही वज़ा है कि पुश्पांजली के कारियों से लभामवित होकर लाखों लोगों के जिन्दगी बन गई वहाँ जिन्दगी तो दोस्तो आज का हमारा यह एपिसोड यहीं तक तो यह प्रयास आपको कैसा लगा दिये गए नंबर पर संपर्क करके हमें जरूर बताए जैन धर्म का जो एक ही मकसद है जीओ और जीने दो मैं यह कामना करती हूँ प्रभू से कि हम सभी इसे अपनी जीवन में उतारे इसे सार्थक करे और अपनी जिन्दगी को जीए दूसरों को भी उनकी जिने दे नमस्कार जैजी नेंद्र